Hello friends, welcome to Tech Streamer. दोस्तों, आने वाले कुछ दिन में यानी सितंबर के एंड तक या फिर October के स्टार्टिंग में आपको कुछ काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन्स देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि लॉन्च होने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको galaxy m41, oneplus 8t, realme v5 और ऐसे कुछ हाई परफॉर्मिंग स्मार्टफोन्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे जिनके अंदर आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है, गेमिंग के लिए भी अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं और साथ में यहाँ पे आपको 5G का सपोर्ट भी देखने के लिए मिलेगा। तो ऐसे ही कुछ स्मार्टफोन्स के बारे में बताने वाला हूँ इस वाले वीडियो के अंदर, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। एंड उसके पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पे दोस्तों infinix note 7 launch होने वाला है जो कि एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है लो बजट के अंदर। तो यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर आपको MediaTek Helio G70 processor मिल जाएगा, सिक्स जी बी रैम मिल जाएगा, six point nine five inch का I P S L C D panel मिल जाएगा two fifty eight P P I के साथ। और यहाँ पे आपको दोस्तों ट्रिपल कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा इसके रेयर पैनल पे। तो forty eight plus two plus two megapixel का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है और फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। फ़ोन के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिल जाती है फास्ट चार्जिंग 3.0 के साथ और साथ में U S B C type port मिल जाएगा और out of the box Android 10 के साथ ये फ़ोन आपको मिल जाता है। जो एक्सपेक्टेड प्राइस होने वाला है दोस्तों infinix note 7 का वो है करीब दस हज़ार रुपये। तो एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो एक लो बजट के अंदर आपको काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन देखने के लिए मिल जाता है जिसके अंदर आपको डिसेंट परफॉर्मेंस भी मिल जाती है। दोस्तों रेडमी की तरफ से k30 ultra भी लॉन्च होने वाला है जो कि एक काफ़ी पावरफुल सा स्मार्टफोन होने वाला है, 5G enable smartphone होने वाला है और इसके अंदर आपको MediaTek Dimensity 1000 plus processor मिल जाएगा, साथ में सिक्स जी बी रैम मिल जाएगा, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का एमोलेड पैनल देखने के लिए मिल जाएगा three ninety five P P I के साथ और यहाँ पे आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। फ़ोन के अंदर आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है sixty four plus thirteen plus five plus two megapixel का एंड फ्रंट में आपको ट्वेंटी मेगापिक्सल का कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा। इसके साथ दोस्तों फ़ोन के अंदर आपको forty five hundred M A H की बैटरी मिल जाती है और फ़ोन आता है क्विक चार्जिंग 4.0 के साथ। फ़ोन के अंदर आपको U S B C type port मिल जाता है और आउट ऑफ द बॉक्स ये फ़ोन आता है एंड्रॉयड 10 के साथ। 5G enable smartphone होने वाला है और जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो है करीब बाईस से तेईस हज़ार रुपये। तो मिड रेंज के अंदर आपको एक काफ़ी अच्छा ये ऑप्शन देखने के लिए मिलने वाला है। 5G के साथ आता है स्मार्टफोन और MediaTek Dimensity 1000 plus एक काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे आपको realme v5 भी देखने के लिए मिल जाएगा कुछ दिन के अंदर, जो कि एक 5G enable smartphone है और प्राइस भी इसका काफ़ी ज़्यादा कम है। तो फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं तो MediaTek Dimensity 720 के साथ ये फ़ोन आता है, सिक्स जी बी रैम मिल जाएगी, सिक्स पॉइंट फाइव इंच का I P S L C D panel मिल जाता है four zero five P P I के साथ और यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा इसके रेयर पैनल पे forty eight plus eight plus two plus two megapixel का और यहाँ पे आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा भी मिल जाता है।
फ़ोन के अंदर आपको 5000 हज़ार की बैटरी मिल जाएगी फास्ट चार्जिंग के साथ। फ़ोन आता है एंड्रॉयड 10 के साथ, USB C type port देखने के लिए मिलेगा आपको। और बेस्ट पार्ट है कि ये एक 5G इनेबल स्मार्टफोन होने वाला है और जो प्राइस होने वाला है स्मार्टफोन का वो है करीब सोलह हज़ार रुपये। तो दोस्तों एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको ये भी देखने के लिए मिल जाने वाला है, जिसके अंदर आपको 5G का भी सपोर्ट मिलता है। तो फ्यूचर रेडी स्मार्टफोन आपको मिलने वाला है। तरफ से galaxy m41 भी लॉन्च होने वाला है, जो कि आने वाला है एक्सिनोस 9 ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ। सिक्स जी बी रैम मिल जाएगी, सिक्स पॉइंट थ्री इंच का ओलेड डिस्प्ले आपको मिल जाएगा फोर जीरो नाइन पी पी आई के साथ। यहाँ पे दोस्तों फ़ोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाएगा sixty four plus twelve plus five mega pixel का, एंड फ्रंट में आपको ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाएगा। तो फ़ोन के अंदर आपको मॉन्स्ट्रस बैटरी देखने के लिए मिलने वाली है सिक्सटी एट हंड्रेड एम एच की, फास्ट चार्जिंग के साथ आता है ये फ़ोन। और यहाँ पे आपको U S B C type port देखने के लिए मिलेगा। फ़ोन आएगा दोस्तों एंड्रॉयड 9 के साथ, लेकिन बहुत ही जल्दी एंड्रॉयड 10 भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा। इसका जो दोस्तों एक्सपेक्टेड प्राइस होने वाला है वो है करीब तेईस हज़ार रुपये। इसके बाद दोस्तों oneplus 8t का भी लॉन्च होने वाला है आने वाले कुछ दिन के अंदर, जो कि दोस्तों एक काफ़ी हाई परफॉर्मिंग स्मार्टफोन है। स्नैपड्रैगन 865 प्लस प्रोसेसर के साथ आता है, एट जी बी रैम मिल जाएगी, सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच की फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी फोर जीरो टू पी पी आई के साथ, वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला स्क्रीन मिल जाता है। और यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाएगा forty eight plus sixteen plus five plus two mega pixel का, एंड फ्रंट में आपको ट्वेंटी मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाएगा। फ़ोन के अंदर आपको फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी मिल जाएगी सिक्सटी फाइव वॉट डैश चार्जिंग के साथ, एंड फ़ोन आता है एंड्रॉयड 10 के साथ, फाइव जी इनेबल स्मार्टफोन होने वाला है। और जो प्राइस होने वाला है वो है करीब पैंतालीस हज़ार रुपये। तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, हाई परफॉर्मिंग स्मार्टफोन है और प्राइस भी दोस्तों उसी के हिसाब से इसका दिया गया है। ये कुछ स्मार्टफोन्स थे। इसके अलावा दोस्तों infinix note 7, Infinix zero eight, Redmi ten X ऐसे और भी कई स्मार्टफोन्स लॉन्च होने वाले हैं, जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा अगले वीडियो में। Thank you very much.